आयुष्मान में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ जया अभय शर्मा। तो आज हम बात करेंगे कंधों और घुटनों के दर्द के बारे में, जो खेल के दौरान खिंचाव, कंधे पर चोट लगना, हाथ गलत दिशा में मोड़ना या फिर भारी सामान उठाने से मांसपेशियां क्षतिग्रस्त होने के कारण कंधों के जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। इसके अलावा डायबिटीज के मरीजों को भी ये दर्द आसानी से हो सकता है, क्योंकि उनकी मांसपेशियों में सूजन की समस्या रहती है, जिसे अनदेखा करने से गंभीर समस्याएं हो सकती है। तो आज हम कंधों और घुटनों में दर्द से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी आप तक पहुंचाएंगे और देंगे आपके तमाम सवालों के जवाब। इसी पर ज्यादा चर्चा हम करेंगे। हमारे साथ जबलपुर से जुड़े हैं डॉक्टर ब्रजेश दादरिया जी, जो शेल्बी हॉस्पिटल जबलपुर में ऑर्थोस्कोपी स्पोर्ट्स इंजरी सर्जन विशेषज्ञ हैं। डॉक्टर ब्रजेश, बहुत स्वागत है आपका बंसल न्यूज पर।
नमस्कार।
तो अगर आप भी इस संबंध में, इस विषय में कुछ जानना चाहते हैं, कार्यक्रम के दौरान शेल्बी हॉस्पिटल्स के नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। इनके जरिए आप कार्यक्रम के बाद डॉक्टर ब्रजेश दादरिया से सीधे सलाह ले सकते हैं। कार्यक्रम के बाद आप उन्हें कॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। डॉक्टर ब्रजेश, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, इसी प्रोग्राम में हम चर्चा जो करने जा रहे हैं कंधों के दर्द के बारे में, जोड़ों के दर्द के बारे में, अभी अमूमन हमने देखा है स्पोर्ट्स के दौरान तो आमतौर पर खिलाड़ियों को इस तरह की परेशानियां होती ही हैं, लेकिन इन दिनों अगर बात करें तो छोटे बच्चों में भी ये समस्या आमतौर पर देखने को मिलने लगी है। इसके साथ ही बहुत कम उम्र में, कम उम्र की बात करें तो कम उम्र में भी घुटने और कंधे की समस्याएं होती है। इसका कारण सर सबसे पहले मैं आपसे समझना चाहूंगी कि क्या होता है।
जया जी, जैसे आपने बोला कि स्पोर्ट्स के दौरान तो डेफिनेटली होती ही हैं। कम उम्र में बच्चों में ये समस्याएं होने का बहुत बड़ा कारण एक होता है लैक ऑफ फिटनेस।
जी।
आजकल जिस प्रकार से हमारी समाज में बच्चों को स्पोर्ट्स से यूजुअली दूर रह रहे हैं, सनलाइट एक्सपोजर नहीं होता है। एक बहुत बड़ा रीज़न ये भी है कि विटामिन डिफिशियंसीज, मसल्स की कंडीशनिंग नहीं होती है, उतना फिटनेस लेवल नहीं होता है जितना होना चाहिए। पहले जो बच्चे रोज़ खेलते थे, आजकल हफ्ते में एक या दो दिन का टाइम उनको खेलने के लिए दिया जाता है या उनको मिल पाता है।
जी।
तो जब अचानक से शरीर में इस टाइप के स्ट्रेसेस आते हैं तो बच्चे लोग या जो भी स्पोर्ट्समैन जो यदा कदा कभी खेलते हैं तो वो कोप अप नहीं कर पाते हैं और फिर उनको इंजरीज होने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है।
आ, सर आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल मेरा आपसे यह है कि घुटने और कंधे की समस्याओं में ऑर्थोपेडिक इंजरी क्या अलग होती है, ऐसा होता है?
आ, बिल्कुल जया जी, यूजुअली जो भी ऑर्थोपेडिक इंजरीज रहती हैं, जैसे हड्डी का फ्रैक्चर हो जाना, ये सभी चीज़ें तुरंत ही एक्सरे में विजिबल हो जाती हैं और most of the time patient को या जो भी इससे परेशान है उसको भी पता चल जाता है कि यस मेरी हड्डी डैमेज हुई है। एक्सरे करते हैं, उसमें दिख जाता है, डॉक्टर उसको तुरंत बता देता है।
जी।
पर ये जो नी एंड शोल्डर की प्रॉब्लम्स हैं, ये इनमें मोस्टली लिगामेंट्स डैमेज होते हैं, मसल्स डैमेज होती हैं।
अनफॉर्चुनेटली ये लिगामेंट्स एक्सरे में विजिबल नहीं होते हैं, जिसके कारण अगर इंजर्ड स्पोर्ट्समैन का <clears throat> या इंजर्ड व्यक्ति का एक्सरे कराया जाए तो वो नॉर्मल होता है। तो बहुत बार उस वो नॉर्मल एक्सरे देख के डॉक्टर उनको बोल देते हैं कि कुछ नहीं है, सब कुछ ठीक है, कुछ दिन में दवाई खा लीजिए ठीक हो जाएगा। पर ऐसा नहीं होता है। अगर लिगामेंट्स टूटे हुए हैं, जो कि अक्सर घुटने और कंधे की इंजरीज में होता है, और उनको हम प्रॉपर डायग्नोस किए बिना ही नॉर्मल जाने देते हैं, तो वो समस्याएँ फिर आगे जाके गंभीर रोग ले लेती हैं। तो इसके कारण ये जो नी शोल्डर की लिगामेंट की इंजरीज हैं वो नॉर्मल बोनी इंजरीज जो एक्सरे में विजुअल हो जाती है उससे अलग हो जाती हैं। और इन सभी घुटने और कंधे की चोटों को बहुत ही विशेष ध्यान दे के ही प्रॉपरली असेस करना चाहिए।
डॉक्टर ब्रजेश, जैसा कि आपने बताया है कि एक्सरे में नॉर्मली लिगामेंट डैमेज पता नहीं चलते हैं लोगों को, और जैसा कि आपने खुद जिक्र किया कि डॉक्टर्स अमूमन केवल दवाइयाँ दे देते हैं कि इतनी गंभीर परेशानी नहीं है, लेकिन आगे चल के ये बहुत ज़्यादा परेशान व्यक्ति को करने लगती है। तो कैसे इसका पता लगाया जाता है? आ, क्या पहले के मुकाबले अभी काफ़ी कुछ परिवर्तन टेक्नोलॉजी में आ गए हैं जिनके जरिए आसानी से लिगामेंट डैमेज जो है उसे पता किया जा सकता है?
बिल्कुल ठीक जया जी। आ, इन लिगामेंट्स इंजरीज के कुछ खास लक्षण होते हैं जो कि हम सभी को पता होना बहुत ही आवश्यक है। जब भी लिगामेंट डैमेज होता है तो उसमें कुछ ये इनमें से अगर कोई भी एक लक्षण है तो काफ़ी ज़्यादा संभावना है कि सिग्निफिकेंट इंजरीज है। जैसे कि जोड़ में अगर बार बार स्वेलिंग आती है, जोड़ अचानक से लचकने लगता है। हमारे बहुत सारे पेशेंट्स आके बोलते हैं कि सर चलते चलते पैर हमारा अचानक से लूज हो जाता है, लचक खा जाता है। बहुत बार लोग बोलते हैं कि हमारा घुटना फंस जाता है। यूजुअली जब भी ये लिगामेंट या घुटने के बीच की गद्दी फट के बीच में फंसती है तो जोड़ अचानक से लॉक हो जाता है। तो बहुत बार बैठ के उठते समय घुटना लॉक हो जाता है, फंस जाता है, सीढ़ियाँ चढ़ते उतरते समय ऐसी चीज़ें आ जाती हैं। बहुत सारे पेशेंट्स आके बोलते हैं कि सर अगर हमें रोड में कोई गड्ढा भी क्रॉस करना पड़े तो डर लगता है कि कहीं हम गिर ना पड़े। तो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइन है लिगामेंट इंजरीज का। तो बार बार स्वेलिंग आना, घुटना अचानक से लॉक हो जाना, लचक आना, कॉन्फिडेंस की कमी रहना, ये घुटने के लिगामेंट्स के लक्षण हैं। ऐसे ही शोल्डर में भी बहुत सारे ऐसे लक्षण हैं जिससे हम इनका पता कर सकते हैं। जैसे शोल्डर में ताकत कम होने लगना, जैसे हाथ पूरा ऊपर नहीं उठ पाता है, अचानक से कंधा जाम होने लगता है, पूरा मूवमेंट होने के बजाय कुछ पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूवमेंट्स कम होने लगते हैं। तो ये सब शोल्डर में लिगामेंट इंजरीज के लक्षण हैं। इनमें से कोई भी एक अगर लक्षण रहता है, कोई भी ऐसी परेशानी रहती है, तो हमें पेशेंट को तुरंत अपने डॉक्टर से, अगर नी एंड शोल्डर स्पेशलिस्ट है उनसे, अन्यथा जो भी ऑर्थोपेडिक सर्जन है उनसे सलाह लेनी चाहिए।
सर, अ, क्या अगर लिगामेंट डैमेज होते हैं तो ऐसे में सर्जरी ही एकमात्र उपाय होती है या दवाइयों के जरिए भी लंबा ट्रीटमेंट लेना पड़ता है पेशेंट को?
तो जया जी, अगर शुरुआती स्थिति है, लिगामेंट अगर कंप्लीट टीयर नहीं हुए हैं, इनका भी ग्रेडिंग होता है। तो अगर कंप्लीट टीयर नहीं है तो यस, दवाइयों से, व्यायाम से, कुछ समय के रेस्ट से इन चीज़ों को ठीक किया जा सकता है। पर अगर ये लिगामेंट कंप्लीटली टीयर हो जाते हैं, कंप्लीट ग्रेड थ्री टीयर होता है, तो ये लिगामेंट सामान्य स्थिति में अपने आप नहीं जुड़ते, इनमें सेल्फ हीलिंग कैपेसिटी नहीं होती है। इसके कारण इन लिगामेंट्स को हमें ऑपरेट करके ही जोड़ना पड़ता है। और आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी मतलब दूरबीन से तो बहुत ही छोटे छेद होते हैं, कोई चीरा फाड़ी नहीं होती है। आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी से बहुत ही अच्छे तरीके से इन लिगामेंट्स को जोड़ा जा सकता है, बहुत अच्छे से आर्थ्रोस्कोपिक रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी होती है और जिसके बाद लगभग सभी चीज़ें हमारे पेशेंट्स कर पाते हैं, हमारे स्पोर्ट्समैन दोबारा अपने स्पोर्ट्स में लौट पाते हैं।
अ, सर, अ, अगला सवाल मेरा आपसे ये है कि कई लोगों को हमने देखा है अमूमन, जैसा कि आपने भी जिक्र किया, खेल के दौरान जब किसी को चोट लगती है तो इसे सामान्य चोट समझ लिया जाता है और उसे फिर नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन डॉक्टर्स के पास जब जाते हैं तो डॉक्टर की ओर से बताया जाता है कि बहुत ज़्यादा परेशानी उन्हें हो सकती है। क्या कुछ आगे इसके परिणाम हो सकते हैं, क्या कुछ परेशानियां आगे पेशेंट को आ सकती है जब आप इस तरह के चोटों पर ध्यान नहीं देते हैं तो?
डेफिनेटली इन लिगामेंट इंजरीज को अगर हम इग्नोर करते हैं, बेसिकली इसके लिए हमें समझना पड़ेगा कि लिगामेंट्स क्या हैं।
जी।
लिगामेंट्स हमारे जॉइंट्स में स्टेबिलिटी देते हैं। इट इज़ जस्ट लाइक कि ये एक नी का मॉडल है, ये लिगामेंट है साइड से, इनका काम है घुटने को साइड टू साइड स्टेबिलिटी देना। ये बीच का लिगामेंट है एसीएल, एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट, अगर ये टूट जाएगा तो घुटना लचक खाने लगता है। अगर ये लिगामेंट टूटे हैं हमने और उनको इग्नोर किया है तो धीरे धीरे करके घुटने के अंदर और भी ज़्यादा डैमेजेज आने लगते हैं। कुशन रहते हैं, मेनिस्कस रहते हैं, वो डैमेज होने लगते हैं। घुटने के ऊपर एक चिकनी परत रहती है जिसे हम कार्टिलेज बोलते हैं, ये कार्टिलेज धीरे धीरे करके डैमेज होने लगता है और बहुत ही जल्दी इन पेशेंट्स को अर्थराइटिस स्टार्ट हो जाती है अगर हम उनको इग्नोर करते हैं। क्योंकि अगर घुटने में लगातार लचक बनी हुई है, घुटना एबनॉर्मल प्लेन में घूम रहा है, तो धीरे धीरे करके वो दूसरे लिगामेंट्स जो अभी सही सलामत हैं, सुरक्षित हैं, धीरे धीरे करके वो फटते जाते हैं, कार्टिलेज डैमेज होता जाता है और फिर अर्थराइटिस के कारण वो काफ़ी एडवांस स्टेज में हो जाते हैं। तो जिन लिगामेंट इंजरी का शुरुआती समय में हम बहुत ही अच्छे से बिना किसी कॉम्प्लिकेशन के ट्रीटमेंट कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दे सकते हैं, उनको डिले करने से, उनको इग्नोर करने से बाद में उतने अच्छे परिणाम नहीं आते हैं।
बिल्कुल, तो देखिए ये दर्शकों के लिए बहुत ज़रूरी है सर समझना, आपने जानकारी बहुत अच्छी दी है और ये दर्शकों को बताना ज़रूरी है क्योंकि जैसा कि हम बार-बार जिक्र कर रहे हैं कि अमूमन परेशानियां होती हैं, सिम्टम भी दिखाई देते हैं लोगों को, बैठने उठने में तकलीफ होने लगती है घुटनों में, या सीढ़ियाँ वो चढ़ते हैं तब तकलीफ होने लगती है, ध्यान नहीं दिया जाता है, कई बार केवल इग्नोर कर दिया जाता है, जिसके कारण ये जो समस्या है आगे आने वाले जीवन में और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। आगे बढ़ते हैं डॉक्टर ब्रजेश, अगला सवाल मेरा आपसे यह है, आ, आपने ट्रीटमेंट के बारे में भी बताया है और ये भी बताया है कि अगर इस परेशानी पर ध्यान नहीं दिया गया लिगामेंट इंजरी पर तो बहुत ज़्यादा गंभीर समस्या आगे बन सकती है। लेकिन समझना ये चाहेंगे आपसे कि क्या पहले के मुकाबले हड्डियों के इलाज जब आज होते हैं आज के टाइम में, हालांकि टेक्नोलॉजी काफ़ी डेवलप हो गई है, तो क्या किसी तरह का परिवर्तन आपने इस ट्रीटमेंट में देखा है और क्या कुछ नया अब इसमें देखने को मिल रहा है?
यस, बिल्कुल ठीक कहा जय जी आपने कि तकनीकी बहुत आगे बढ़ चुकी है। तो पहले जिन चोटों के लिए, जिन छोटे से ट्रीटमेंट के लिए बहुत बड़े चीरे दे के ऑपरेट करना पड़ता था घुटने में, जैसे एक एसीएल लिगामेंट की मैं आपसे बात कर रहा हूँ, उसको हमें ऑपरेट करना होता है। पहले उसके लिए पूरे घुटने को खोला जाता था, करीबन 15 से 20 सेंटीमीटर का इंसीजन दिया जाता, चीरा दिया जाता था, पूरा घुटना खोलते थे, कटोरी को अलग करते थे और फिर उसको ऑपरेट करते थे। तो इससे डेफिनेटली ठीक होता था, बट काफ़ी परेशानी आती थी, रिकवरी टाइम काफ़ी लगता था, ब्लड लॉस काफ़ी होता था, <clears throat> बहुत समय लगता था पेशेंट को ठीक होने में और अच्छी तरीके से अपने काम में वापस आने में। अब जो नए एडवांसमेंट्स आए हैं, जैसे कि हम लगभग सभी इंजरीज को आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी से ट्रीट करते हैं। आर्थ्रोस्कोपी मतलब दूर, बहुत ही छोटी दूरबीन होती हैं जिनको छोटे से छिद्र से, जस्ट 3 से 4 मिलीमीटर के छिद्र से जॉइंट के अंदर डालते हैं <clears throat> और उस छोटे से इंसिजन से लगभग सभी कॉम्प्लेक्स प्रोसीजर्स बहुत ही कुशलता से किए जाते हैं। तो जहां पहले बहुत बड़े-बड़े इंसिजन्स लगते थे, अब उनके बदले में दो छोटे, एक या दो छोटे छेद से पूरी सर्जरी हो जाती है, कोई ब्लड लॉस नहीं होता है। सेम डे से उनकी एक्सरसाइजेज, फिजियोथेरेपी चालू हो जाती है, पेशेंट का चलना तुरंत चालू हो जाता है और बड़े इंसीजन या पुरानी तकनीक की बजाय इस नई आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी से बहुत ही जल्दी रिकवरी प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। तो हमारे पेशेंट्स बहुत जल्दी अपने सामान्य वर्क में, काम में वापस आ पाते हैं, स्पोर्ट्समैन बहुत ही जल्दी अपने नॉर्मल स्पोर्ट्स में लौट के आ पाते हैं। तो डेफिनेटली तकनीकी के साथ, टेक्नोलॉजी के साथ बहुत अच्छे अच्छे बदलाव आए हुए हैं और जिनसे हमारे पेशेंट्स को बहुत फ़ायदा हो रहा है।
बिल्कुल डॉक्टर ब्रजेश आगे बढ़ेंगे। ये जो अगला सवाल मेरा है ये आमतौर पर लोगों के दिमाग में, लोगों के जहन में घूमता रहता है।
खेल के दौरान तो चोट लगती ही है, लेकिन कई बार कम उम्र में भी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और घर वाले अगर परिवार वालों की माने तो उनका ये कहना होता है कि आप प्रोटीन नहीं लेते हैं, अपनी डाइट में दूध को शामिल करिए, दही को शामिल करिए तो हड्डियाँ उससे मजबूत होती है। लेकिन अगर मैं एक्सपर्ट की सलाह लूँ तो क्या कारण आप इसका मानते हैं सर, क्यों हड्डियाँ कम उम्र में कमज़ोर होती हैं? क्या खाना पीना उसका एक विशेष कारण हो सकता है?
डेफिनेटली जया जी, देखिए खाना पीना तो आ, एक डेफिनेट एक रीज़न है, क्योंकि अच्छा अगर पोषण नहीं होगा, अच्छा आहार नहीं होगा तो हड्डियाँ क्या, शरीर के पूरे हर पार्ट का विकास अच्छे से नहीं हो पाएगा। तो खाना पीना और हमारा न्यूट्रिशन अच्छा होना तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। पर <clears throat> खासकर से अगर हम हड्डी, मांसपेशी और लिगामेंट्स की बात करें तो खाने पीने के साथ साथ उनकी प्रॉपर कंडीशनिंग होना ज़रूरी है। मतलब उनमें प्रॉपर फिटनेस लेवल होना चाहिए। उसके लिए हमें रेगुलर एक्सरसाइजेस करना होता है। रेगुलर एक्सरसाइजेस जिसमें दोनों स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस अगर हम करेंगे तो चीज़ें अच्छी रहती हैं। वो लोग जिनका डाइट भी अच्छा नहीं है, जो एक्सरसाइजेज अच्छे से नहीं करते हैं, ओवरवेट हैं, उनमें ये सब इंजरीज होने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है।
बिल्कुल, ये देखिए बहुत महत्वपूर्ण जानकारी सर आपने दी है और एक मैसेज भी दर्शकों के लिए, संदेश भी कि एक्सरसाइज करना, योगा करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। वज़न कम करने के लिए नहीं बल्कि खुद को फिट रखने के लिए, अपनी हड्डियों को मजबूत करने के लिए, अपने शरीर को मजबूत करने के लिए आपको रेगुलर इसे अपने जीवन शैली में शामिल करना होगा। डॉक्टर ब्रजेश, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल मेरा यह है कि कई बार ये देखा जाता है कम उम्र में ही लोगों के घुटने घिस जाते हैं, कई तरह की समस्याएं उन्हें होती हैं। ऐसे में किस तरह का ट्रीटमेंट दिया जाता है जिससे जो लोग हैं वो अपना सामान्य जीवन जी सके और जल्द से जल्द अपनी डेली लाइफ स्टार्ट कर सके?
बिल्कुल जी हाँ जी, हम अपनी कॉमन प्रैक्टिस में बहुत देखते हैं कैसे बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जो बहुत ही कम उम्र में अर्थराइटिस की समस्या लेके आ रहे हैं। जैसे कि अभी मैंने आपसे बोला कि जब लिगामेंट इंजरी होती है और उसको हम इग्नोर करते हैं और महीनों सालों हम उसके साथ चलते जाते हैं तो धीरे धीरे करके कार्टिलेज डैमेज हो जाता है। इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे कारण रहते हैं जिससे कम उम्र में कार्टिलेज डैमेज होता है, घुटना घिस जाता है। अब अगर ये चीज़ ज़्यादा उम्र में होती है, 65 या उसके आगे ऊपर 70 में होती है, तो डेफिनेटली जॉइंट रिप्लेसमेंट उसका एक बहुत ही अच्छा आंसर है। पर जब कम उम्र में होती है, <coughs> 45 में होती है, 50 में होती है, 40s में होती है, तब जॉइंट रिप्लेसमेंट उन पेशेंट्स को कम उम्र में सलाह नहीं दी जा, दी जा सकती है, क्योंकि कम उम्र के पेशेंट्स की एक्टिविटी लेवल काफ़ी होता है, वो अपनी नॉर्मल लाइफ जीना चाहते हैं, तो उन पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा एक सॉल्यूशन होता है जिसे हम बोलते हैं joint preservation surgery.
जी।
Joint preservation surgery का मतलब होता है कि आपके घुटने के जो भी लिगामेंट्स डैमेज हुए हैं, कार्टिलेज डैमेज हुआ है, हम उस जॉइंट को बदले बिना ही उसको ठीक करें। तो इस जॉइंट प्रिजर्वेशन सर्जरी में सबसे पहले हम आर्थ्रोस्कोपी करते हैं, मतलब दूरबीन से जॉइंट के अंदर जाते हैं, घुटने के अंदर के जो जो पार्ट डैमेज हुए हैं, कार्टिलेज, मेनिस्कस, हम उनको ठीक करते हैं आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी से। तो इसके बाद बहुत बार हम बाहर से एक प्रोसीजर करते हैं जिसे हम बोलते हैं हाई टिबियल ऑस्टियोटमी। तो arthroscopy plus high tibial osteotomy करके हम उस पार्ट में जहाँ पे घिसे हुए हिस्से में जहाँ पे लोड ज़्यादा आ रहा है, हम वहाँ से लोड को डेविएट करते हैं, शिफ्ट करते हैं, तो जिससे घुटने में अत्यधिक भार जो एक हिस्से में आ रहा है वो ठीक हो जाता है। ये ऑपरेशन करने से arthroscopy plus high tibial osteotomy, जिसे हम जॉइंट प्रिजर्वेशन सर्जरी बोलते हैं, इससे हम हमारे पेशेंट्स को कई सालों तक, 10 से 15 साल तक दर्द रहित जीवन दे सकते हैं, और वो भी उनके नेचुरल घुटने के साथ।
बिल्कुल, लेकिन सर आखिर क्यों ये समस्या आन पड़ती है, कैसे इससे बचा जा सकता है, ये जानना भी ज़रूरी है कि आगे चल के समस्या गंभीर ना हो, किसी तरह की सर्जरी की, किसी तरह की ट्रीटमेंट की ज़रूरत ही ना पड़े, ऐसे में कैसे इससे बचा जाए?
बिल्कुल, तो इसके लिए कुछ चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। नंबर वन, जैसे आपने ही अभी बोला था कि न्यूट्रिशन बहुत अच्छा होना चाहिए, यस। इसके अलावा जो हम अभी चर्चा कर चुके हैं कि रेगुलर एक्सरसाइजेस, ज़्यादा नहीं पर अगर दिन में सिर्फ 40 टू 45 मिनट्स का टाइम हम अपने हेल्थ के लिए देते हैं, जिसमें हम एक प्रोग्राम डिसाइड कर लें कि अल्टरनेट हमें स्ट्रेचिंग करना है, स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस करना है, एंड्योरेंस एक्सरसाइजेस करना है। So regular exercises, good diet protocol, हमें अपने वेट को कंट्रोल करके रखना है, क्योंकि एक सिंपल इंजरी अगर एक नॉर्मल वेट को के पेशेंट्स को होगी तो उसमें सामान्य चोट आएगी, अगर वही सेम इंटेंसिटी की इंजरी अगर एक ओवर वेट पेशेंट को होगी तो उसको बहुत ज़्यादा इंजरी आएगी। सो, हम वेट को कंट्रोल करके रखेंगे तो इंजरी के चांसेस कम रहेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि अगर कभी छोटी इंजरी आ जाती है, कुछ होता है, तो उसको इग्नोर किए हुए ना तुरंत हम एक स्पेशलिस्ट से सलाह लें, क्योंकि एट टाइम्स हम देखते हैं कि जब पेशेंट को फर्स्ट टाइम इंजरी हुई थी तो वो माइनर थी, पर इग्नोरेंस के कारण या जिस भी कारण से डिले होते होते वो फिर सीवियर हो जाती है। सो, इसके बचाव में मेरे ख्याल से ये तीन चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। नंबर वन, एक good diet and weight control.
Ji.
Number two, एक रेगुलर एक्सरसाइज प्रोटोकॉल, और नंबर थ्री, जैसे ही हमें ये इंजरीज होती हैं तो इसको सामान्य चोट समझ के या कुछ भी ऐसा कारण से उसको इग्नोर ना करें और तुरंत ही हम इस, इस स्पेशलिस्ट की सलाह लें, जिससे एक छोटी इंजरी को हम बड़ा होने से बचा सकें।
बिल्कुल सर, जैसा कि अभी चर्चा के दौरान ही आपने जिक्र किया कि कई बार ऐसी स्थिति आन पड़ती है जब घुटनों में कुछ ज़्यादा समस्या पेशेंट को होती है तो नी रिप्लेसमेंट भी किया जाता है। ऐसे में इसकी सफलता का कितना प्रतिशत का ग्राफ है, कितने चांसेस होते हैं इसकी सफलता के?
डेफिनेटली मैडम, अगर कोई भी प्रोसीजर है समय पे किया जाता है तो उसके रिजल्ट्स बहुत ही अच्छे होते हैं। जहाँ तक आप नी रिप्लेसमेंट सर्जरी की बात कर रहे हैं, वो हमारे पेशेंट जिनको ट्राई कंपार्टमेंटल अर्थराइटिस है, <coughs> घुटने के तीनों हिस्से घुस चुके घिस चुके हैं, एल्डरली पेशेंट्स हैं, नी रिप्लेसमेंट हम अच्छे से करते हैं, बहुत ही अच्छी लाइफ रहती है, ten to fifteen years, in fact उससे ज़्यादा आप नए इम्प्लांट्स आने के कारण बहुत अच्छे रिजल्ट्स रहते हैं। कम उम्र में जहाँ हम जॉइंट प्रिजर्वेशन सर्जरी करते हैं, आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी करते हैं और एक सही पेशेंट सिलेक्शन के साथ करते हैं तो डेफिनेटली इनके बहुत अच्छे परिणाम रहते हैं। हमारे इतने सारे पेशेंट्स हैं जो 10 साल 15 साल के बाद भी आज बहुत ही अच्छी लाइफ, अपनी नेचुरल लाइफ, अपने नेचुरल जॉइंट्स के साथ एंजॉय कर रहे हैं।
बिल्कुल आ, सर, अगला सवाल मेरा आपसे शेल्बी हॉस्पिटल से ही जुड़ा हुआ है। यहाँ पर किस तरह का ट्रीटमेंट आपकी ओर से दिया जाता है, किस तरह के उपकरण हैं, क्या कुछ संसाधन मरीजों के लिए? इसके साथ ही ये भी जानना चाहेंगे कि जो पेशेंट आपके पास इस समस्या को लेकर आते हैं, कैसे आप उनकी काउंसलिंग करते हैं?
आ, बिल्कुल जय जी, जहाँ तक आप हॉस्पिटल की बात करें तो हमारे हॉस्पिटल में आज जो भी मोस्ट एडवांस इक्विपमेंट्स हैं वो सभी चीज़ें अवेलेबल हैं। We have world class operation theatres and everything. जो भी चीज़ें इस टाइप के ट्रीटमेंट के लिए ज़रूरत होती है वो सभी चीज़ें यहाँ पर उपलब्ध हैं। हम आपके सवाल के दूसरे पार्ट पर आते हैं कि काउंसलिंग। सो काउंसलिंग में सबसे इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट रोल होता है पेशेंट की बीमारी को डायग्नोस करना। तो उसके लिए सबसे पहला हमारा एक रोल होता है बहुत ही अच्छा क्लिनिकल एग्जामिनेशन करना। सो, हम अपने सभी पेशेंट्स को एक क्लिनिकली एग्जामिन करते हैं। 90% से ज़्यादा ये लिगामेंट इंजरी एक अच्छे क्लिनिकल एग्जामिनेशन से पता की जा सकती है। तो जब हम एक क्लिनिकल एग्जामिन करके पेशेंट को बताते हैं कि ये सारी परेशानियां हैं उनको, फिर उसको कंफर्म करने के लिए हमारे पास एम आर आई टूल्स हैं, हम एम आर आई करते हैं और डेफिनेटली सभी चीज़ें सब सामने आती हैं। पेशेंट्स को खुद ही समझ में आता है कि हाँ इस परेशानी ये है जिससे वो इतने समय से पीड़ित है और उसका इतना छोटा सा इलाज है कि दो छोटे छेद से उसको हम ठीक कर सकते हैं और वो अगेन अपनी नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं, अगेन स्पोर्ट्स में लौट सकते हैं।
जी
तो डेफिनेटली पेशेंट को समझने में ज़्यादा परेशानी नहीं आती फिर।
बिल्कुल सर, जाते जाते मैं चाहूंगी कि आप संक्षेप में हमारे दर्शकों को क्या कुछ संदेश देना चाहते हैं सर?
आ, मैं अपने सभी दर्शकों को एक छोटा सा ही संदेश देना चाहूँगा कि कंधे की, घुटने की इन इंजरीज़ को बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें, क्योंकि समय के रहते अगर हम इनका ट्रीटमेंट करते हैं तो बहुत ही अच्छे तरीके से हम सभी चीज़ों को बहुत ही छोटे छिद्र बराबर चीरे से, जैसे हम आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी बोलते हैं, उससे हम इनको ठीक कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे परिणाम होते हैं। हमारे इतने सारे स्पोर्ट्समैन हैं, हाई लेवल नेशनल प्लेयर्स हैं जो इन लिगामेंट इंजरीज़ के बाद, आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी के बाद बहुत अच्छे से अपना परफॉर्मेंस दे रहे हैं।
जी।
तो इनको हम इग्नोर ना करें। इसके अलावा हम अपनी फिटनेस को मेंटेन करके रखें, हम अपने वेट को मेंटेन करके रखें, रेगुलर एक्सरसाइज के लिए टाइम दें और थोड़ी भी अगर ऐसी इंजरीज होती है तो हम तुरंत उसके एक्सपर्ट से सलाह लें।
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर ब्रजेश ये जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए, बंसल न्यूज़ से इस खास चर्चा में शामिल होने के लिए।
नमस्कार।
तो आज हमने।